कि मार्वल वाले पता नहीं क्या करके मानेंगे, मतलब ये साल तो पूरा इन्होंने मूवीज और सीरीज में रखा ही रखा, अगले साल की भी तैयारी करके बैठे। खैर अपने को क्या है, अपने को तो एंटरटेनमेंट से मतलब है और वही हमको मार्वल प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे Doctor Strange multiverse of madness movie teaser के बारे में। अभी इसका टीजर आया है, वो भी दो मिनट से भी ज्यादा का टीजर है, शायद आधे घंटे का ये ट्रेलर रिलीज करेंगे। तकरीबन छह साल बीत गए जब इसकी पहले वाली जो मूवी आई थी और इस मूवी के लिए काफी ज्यादा इंतजार चल रहा था। और एक और जो मूवी ये तैयार कर रही है, क्या काफी सारी मूवी जो है वो मार्वल रेडी करने को बैठा है, जैसे जिसमें मुझे सबसे ज्यादा इंतजार है थोर की जो नेक्स्ट मूवी आ रही है उसका क्या, जब उसका ट्रेलर आएगा, टीजर आएगा, तब उसके बारे में वहां बात करेंगे। अभी बात कर लेते हैं वोन, मतलब वोंडा विजन का क्यों नाम याद आ रहा है सच्ची, इसी के अंदर जो दिखाया गया है, जो इसमें वोंडा विजन का जो कनेक्शन इसमें दिखाया गया है, देखो इसमें काफी चीजें को मतलब कि मसाला लिया गया है, जैसे कि एनिमेटेड सीरीज आई थी what if करके, उसका थोड़ा बहुत मसाला, वोंडा विजन का जो इसके अंदर लास्ट में जो कुछ हुआ था उसके अंदर, तो उसका भी इसके अंदर मसाला लिया गया है। यानी तकरीबन काफी चीजों से ये लिंक की गई है। और जो एक मूवी आई थी अभी सबसे बेस्ट जो मुझे मार्वल की अब तक लगी है, स्पाइडरमैन नो वे होम, जब ये मूवी आई थी, शायद जो डॉक्टर स्ट्रेंज है उसने गलत मंत्र फूंका था, तो उस गलत मंत्र फूंकने के कारण, मतलब नशा फूंक के बैठा था कुछ भी, तो उस फूंकने के कारण ये शायद मल्टीवर्स में चला गया, मल्टी यूनिवर्स में चला गया। खैर देखिए, जितना हमने मल्टी यूनिवर्स के बारे में पिछली मूवीज में देखा है मार्वल की या सीरीज में हमने देखा है, उसमें तो बहुत लिमिटेड, मतलब एक दो एक दो छुटपुट छुटपुट सीन हमें दिखाए जा रहे थे। लेकिन भाई इस बार मार्वल ने कहा कि टेंशन ना लो, तुम्हारे लिए पूरी मूवी तैयार कर दी है और डॉक्टर स्ट्रेंज भैया हमारे सामने आ गए हैं और इसके अंदर काफी चीजें दिखाई गई हैं। जैसे मैंने कहा वोंडा विजन को लेकर, देखिए वोंडा विजन की जो सीरीज थी उसमें वोंडा की हेल्प लेने जा रही है, इस ट्रेलर में हमें देखने को मिलता है। खैर ये ट्रेलर, जब ये मैंने ट्रेलर नहीं सोची, टीजर, टीजर के अंदर हमें देखने को मिलता है। अब यहां पर जब ये हेल्प लेने गए तो मुझे लगा यार वोंडा को क्या पता है मल्टी यूनिवर्स क्या होते हैं, क्या उसके पास इतनी समझ है यार, उसे अपनी पावर से ही ढंग से यूज करनी नहीं आ रही, वो मल्टी यूनिवर्स का कॉन्सेप्ट भी जानती है। और इस मूवी के अंदर एक ब्लैक डॉक्टर स्ट्रेंज भी, यानी दूसरे यूनिवर्स से आ रहे हैं जो अब इसमें बहुत ज्यादा बुरे हैं। कैसी कहानी होगी, खैर इसके बारे में तो काफी ज्यादा अनुमान लगाए भी जा रहे हैं, जैसा नो वे होम मूवी के ऊपर लगाए, यानी स्पाइडरमैन की जो मूवी के ऊपर लगाए गए थे इतने सारे, मतलब जो मैंने भी लगाए थे, मतलब मैंने लगाए नहीं थे, एक तरीके की विश मैंने मांगी थी कि काश इसके अंदर इसके अंदर ये देखने को मिल जाए, और वो देखने को भी मिलते हैं। क्या अपनी पिछली वीडियो में मैंने वो डिस्कस भी किया हुआ है, अब उन सब चीजों को यहाँ पर नहीं लेने वाले। और इस मूवी के अंदर भी मतलब doctor Strange multiverse of madness, काफी लंबे नाम है यार, इसको याद करने में भी काफी ज्यादा मुश्किल हो रही है। और इस टीजर के अंदर भी काफी चीजें हमें जब देखने को मिल रही हैं और इसके अंदर भी काफी ज्यादा अनुमान लगाए जा रहे हैं, ऐसा हो सकता है वैसा हो सकता है। खैर ये एक्साइटमेंट लेवल है यार, अनुमान लगाते हैं, अच्छा भी लगता है। और मैं तो यार वो इंसान से हूं, मतलब ठीक है आ गई, टीजर देख लिया, जितना समझ आता है उतना बेटर है। पूरी स्टोरी जब मूवी आएगी ना तब इसके ऊपर अच्छे से बात करेंगे। खैर जब इस मूवी का ट्रेलर आएगा तब एक और वीडियो बना भी देंगे, तब तीन चार रुपए जो बन रहे हैं वो भी हमें मतलब मिल जाएंगे फालतू के। वैसे भी कुछ ज्यादा मूवीज और सीरीज में देख नहीं रहा हूं क्योंकि काफी ज्यादा डिस्टर्ब चल रहा हूं, क्या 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 कुछ भी कुछ भी। और एक बात जो मुझे पता चली जब मैंने इस मूवी के बारे में सर्च किया, यानी इस टीजर के बारे में जब सर्च किया तो पता चलता है इस मूवी को जो डायरेक्ट कर रहे हैं वो है सैम रैमी। शायद मैंने उनका नाम सही से लिया। ये वही हैं जिन्होंने 2002 में जब स्पाइडरमैन आई थी उस मूवी को डायरेक्ट किया। कहीं की 2002 वाली या फिर उसके बाद स्पाइडरमैन 1, स्पाइडरमैन 2, स्पाइडरमैन 3, पुरानी वाली जो स्पाइडरमैन थी उन उस उन मूवीज को डायरेक्ट किया था। खैर मार्वल वाले बड़ा माइंड वाला गेम खेल रहे हैं, यानी स्पाइडरमैन नो वे होम में तो ये पुराने करेक्टर्स को लेके आ गए थे, पुराने विलन्स या फिर स्पाइडरमैन भी लेकर आ गए थे। कौन से वो नहीं देखे हैं तो जाकर देख लेना, मैं यहां पर नहीं बताने वाला। तो अब यहां पर इन्होंने नई चाल चली है कि यार इतना तो हो लिया, अब एक काम करते हैं डायरेक्टर को भी उठा लो। इन्होंने डायरेक्टर को भी उठा लिया। ये तो मतलब क्या ना यार, अच्छा है कि अब हमें बहुत सा कुछ नया नया इसमें देखने को मिल रहा है। अब एक चीज मैं सोच रहा था, ये डीसी वाले कहां गए हो यार, लापता हो गए हो क्या? तुम्हारी तरफ से कुछ आ भी नहीं रहा, मतलब कोई न्यूज भी निकल के नहीं आ रही, तुम कुछ लेके आ रहे हो नहीं। सोच लो मतलब मार्वल खा जाएगा तुमको अच्छे से। तो कुल मिला के टीजर बहुत धमाकेदार मुझे लगा है, बहुत सारी चीजें इसके अंदर दिखाई गई हैं, मतलब जैसा इसके अंदर जो मैडनेस वाली चीजें आ रही हैं, मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट हमारे सामने बिल्कुल सामने निकल के आ रहा है, डॉक्टर स्ट्रेंज भैया की पावर काफी ज्यादा बढ़ाई गई है और अलग अलग चीजें ये जादू के जरिए कर रहे हैं, अलग अलग चीजें निकाल रहे हैं जो पिछली मूवीज में नहीं देखने को मिला था इसमें देखने को मिला। तो काफी चीज अच्छा है। मतलब देखिए जो इसकी जो मूवी आई थी पुरानी वाली, मतलब ये फर्स्ट जो डॉक्टर स्ट्रेंज वाली मूवी आई थी उसके अंदर इतना कुछ नहीं था, उसके अंदर तो एक कहानी बेस दिखाया जाता है। अब यहां पर एक तरीके का तड़का तड़का मतलब तड़का तड़का जो भी है, मतलब एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट हमें देखने को मिलने वाला है। खैर अगर आप लोगों ने मूवी का टीजर देखा है तो आप लोगों को कैसा लगा तो मुझे बता देना, अगर नहीं देखा है तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कम से कम ये तो देख ही लो यार, क्या कंजूसी कर रहे हो। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।